आज की इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैंने इस वीडियो को बनाने के बाद में पिछले वाले वीडियो में कमेंट देखा जिसमें पूछा गया था कि जो प्लम पुडिंग मॉडल है उसको मिठाई या फिर केक के साथ किस प्रकार से रिलेट किया जा सकता है। तो जो प्लम पुडिंग मिठाई होती है उसमें क्या होता है कि जो प्लम यानी कि काजू पिस्ता वगैरह हम चीज़ें ऊपर से डालते हैं उसे कहते हैं प्लम, और पुडिंग जिसमें काजू पिस्ता को मिलाया जाता है उसे हम कहते हैं पुडिंग। काजू पिस्ता के अलावा जो यूनिफॉर्म पार्ट होता है इस चीज़ का उसे हम कहते हैं पुडिंग। यानी कि प्लम को पुडिंग के अंदर मिलाया जाता है, या फिर ऐसे समझें कि प्लम जो है वो पुडिंग के अंदर धंसा हुआ रहता है। तो, तो थॉमसन ने भी अपने मॉडल को इसी प्रकार से रिप्रेजेंट किया कि जो प्लम होता है वो इलेक्ट्रॉन के बराबर होता है और जो पुडिंग होता है वो एक समान वितरित धनावेश के बराबर होता है। यानी कि इलेक्ट्रॉन जो है वो एक समान वितरित धनावेश के बीच में उसी प्रकार धंसे होते हैं जिस प्रकार प्लम पुडिंग के अंदर धंसा हुआ रहता है। तो उम्मीद है आपका डाउट क्लियर हो चुका होगा। और एक मयंक सोनी ने डाउट पूछा था कि एल्यूमिनियम जो है वो मैग्नीशियम के बाद में आता है। बिल्कुल सही है, परंतु आपकी जो पाठ्य पुस्तक है उसमें एल्यूमिनियम नहीं दिया हुआ है, तो मैंने पाठ्य पुस्तक से ही उस पिक को अपलोड किया था। तो शुरू करते हैं आज की वीडियो को। उम्मीद है आपके डाउट क्लियर हो चुके होंगे।
आज का हमारा वीडियो चैप्टर नंबर सेवन का पार्ट नंबर टू है। पार्ट नंबर वन में हमने दो प्रकार के मॉडल पढ़े थे। पहला था डाल्टन का मॉडल और दूसरा था थॉमसन का मॉडल। और थॉमसन के मॉडल में मैंने उसकी कमी बताई थी कि वो रदरफोर्ड के एक्सपेरिमेंट के जो परिणाम प्राप्त हुए उनको नहीं समझा पाया। साथ ही में मैंने आपको बताया कि नेक्स्ट वीडियो में हम रदरफोर्ड का स्वर्ण पन्नी एक्सपेरिमेंट देखेंगे। तो जैसा कि आप देख सकते हैं, इसी प्रकार रदरफोर्ड ने अपना एक्सपेरिमेंट किया। तो सबसे पहले हम देखते हैं कि इसकी आवश्यकता क्यों पड़ी। तो रदरफोर्ड के एक्सपेरिमेंट करने का कारण था परमाणु की आंतरिक संरचना को जांचना। ठीक है, अंदर से परमाणु कैसा होता है उसका पता लगाना। तो उसके लिए उसने अपने शिष्यों का साथ लिया और एक प्रयोग किया जो कि आपने अभी देखा। तो उस प्रयोग में उसने कौन-कौन से उपकरण काम में लिए, सबसे पहले वन बाय वन उन उपकरणों को हम देखते हैं। जैसा कि आप चित्र में देख सकते हैं, सबसे बाईं ओर आप एक बॉक्स देख रहे होंगे। उस बॉक्स में उसने रेडियो एक्टिव पदार्थ रखा जिससे कि अल्फा कणों का उत्सर्जन होता है। प्रत्येक समय उसमें से अल्फा कण बाहर निकलते रहते हैं। तो इस बॉक्स में से उन कणों को बाहर निकालने के लिए इस बॉक्स के आगे एक छोटा सा छिद्र किया गया। उस छिद्र से अल्फा कण बाहर की ओर निकल सकते हैं। उसके आगे आप देख पा रहे होंगे दो प्रकार की स्लिट लगी है। उन स्लिट का काम है कि जो बॉक्स से अल्फा कण आ रहे हैं उनको एक दिशा में संरेखित करना या फिर एक बीम में कन्वर्ट करना। अब बीम बन चुकी है, वो बीम क्या करेगी कि इस पतले से द्वार से होकर सोने की पन्नी पर जाकर आपतित होगी। ठीक है, सोने की पतली पन्नी पर जाकर आपतित होगी। तो तीन चीजें हमने देखी, सबसे पहले बॉक्स, उसके बाद में स्लिट और उसके बाद में आती है सोने की पन्नी।
और एक टर्म थी हमारे पास अल्फा कण। उसके बाद में क्या होगा कि सोने की पन्नी से टकराने के बाद अल्फा कण विभिन्न दिशाओं में गति करेंगे, तो उनके संसूचन के लिए इस पन्नी के चारों ओर एक गोल पर्दा लगाया गया। इस पर्दे के ऊपर जिंक सल्फाइड का लेप किया गया। तो यहाँ पर तीन चार टर्म्स आ रही है जिनके बारे में आप अभी तक नहीं जानते होंगे, जैसा कि सबसे पहला हो गया अल्फा कण। अल्फा कण क्या होते हैं? उसके बाद में हो गया सोने की पन्नी। सोने की पन्नी ही क्यों काम में ली गई, इसकी मोटाई कितनी थी। उसके बाद में आती है पर्दे के ऊपर जिंक सल्फाइड का लेप क्यों किया गया। तो सबसे पहले हम इन प्रश्नों का उत्तर जानते हैं। सबसे पहले बात करते हैं सोने की पतली पन्नी के बारे में। तो सोने का उपयोग इसमें इसलिए किया गया ताकि 10 की घात माइनस सात मीटर पतली पन्नी प्राप्त की जा सके। अन्य धातुओं से ये संभव नहीं हो पाता। सोने को जब खींचा जाता है तो उसकी बहुत ही पतली और महीन झिल्ली बनाना संभव हो पाता है। दूसरी बात आती है कि कितनी पतली थी वो झिल्ली, लगभग 10 की घात माइनस सात मीटर। और उस झिल्ली को परमाणु के रेस्पेक्ट में देखें तो उसकी मोटाई लगभग 1000 सोने के परमाणुओं के बराबर थी, यानी कि उस मोटाई में लगभग 1000 सोने के परमाणु आ सकते थे। तो मोटाई आप समझ चुके हैं और सोने की पन्नी क्यों ली वो भी आप समझ चुके हैं। अब हम देखते हैं सेकेंड पॉइंट, इस झिल्ली पर अल्फा कणों की बौछार की गई। बात आती है अल्फा कण क्या होते हैं, तो द्विआवेशित हीलियम कणों को अल्फा कण कहा जाता है, यानी कि एच ई टू प्लस, जो कि धनात्मक आवेशित होते हैं। इसी के साथ मैं आपको बताता हूं कि धनात्मक आवेशित यहाँ पर क्यों लिया गया, क्योंकि जो धनात्मक आवेश होता है वो दूसरे धनात्मक आवेश को प्रतिकर्षित करता है, जबकि धनात्मक आवेश ऋणात्मक आवेश एक दूसरे को आकर्षित करते हैं। तो उसी के माध्यम से परमाणु की आंतरिक संरचना को समझने का प्रयास रदरफोर्ड ने किया। तीसरा पॉइंट आता है कि झिल्ली के चारों ओर जिंक सल्फाइड या ZnS से लेपित पर्दा लगाया गया। तो जिंक सल्फाइड का क्या काम होता है कि जब वो अल्फा कण सोने की पन्नी से टकराएंगे तो उनकी दिशा को बताने के लिए उसके चारों ओर एक पर्दा लगा था। तो जब अल्फा कण उस पर्दे पर जाकर टकराएंगे तो एक प्रदीप्ति उत्पन्न करेंगे। जैसा कि आप चित्र में देख सकते हैं, एक प्रदीप्ति उत्पन्न होती है जिससे हमें पता चल सके कि किस दिशा में कितने अल्फा कण गए हैं, ठीक है, उनका विक्षेपण किस किस दिशा में हुआ है। तो तीन पॉइंट्स मैंने आपको क्लियर कर दिए हैं कि वो उपकरण कौन-कौन से थे और उनका क्या-क्या काम था और उनका उपयोग क्यों किया गया। अब हम देखते हैं कि जो थॉमसन ने मॉडल दिया था उसके अनुसार अगर इस प्रयोग की भविष्यवाणी की जाए कि कितने कण कहाँ पर जाएंगे सोने की पन्नी पर टकराने के बाद, तो कुछ ऐसे परिणाम हमें मिलते हैं।
तो थॉमसन मॉडल को अगर ध्यान में रखें तो उसके अनुसार सभी अल्फा कणों को उस पन्नी को पार करके चले जाना चाहिए, क्योंकि थॉमसन के अनुसार परमाणु क्या होता है, तरबूज के समान होता है, उसमें धनावेश गिर के समान और ऋणावेश उसके बीज के समान वितरित होता है, यानी कि धनावेश और ऋणावेश समान रूप से उसमें वितरित होते हैं, यानी कि परमाणु विद्युत का उदासीन होता है। तो अगर कोई धनावेशित कण उसमें से गुजरेगा और अंदर उसके कोई भी आवेश नहीं है तो वो विचलित नहीं होगा, एकदम सीधे से गुजर जाएगा।
यानी कि थॉमसन के अनुसार जो कि परमाणु विद्युत का उदासीन होता है उसके कारण अल्फा कणों को सीधे गुजर जाना चाहिए। अगर उनमें कुछ भी डेविएशन आता है या फिर वो अपने पथ से विचलित होंगे तो इसका मतलब होगा कि थॉमसन के मॉडल में कुछ कमी है। अब हम देखते हैं रदरफोर्ड मॉडल को एनिमेशन के माध्यम से और देखते हैं उसके कौन से रिजल्ट प्राप्त होते हैं। तो जैसा कि मैंने आपको बताया था कि एक बॉक्स होता है जिसमें रेडियो एक्टिव सब्सटेंस रखा होता है, उसमें से अल्फा कण उत्सर्जित होते हैं। तो ये अल्फा कणों की बीम उत्सर्जित हुई, ठीक है, और स्लिट के माध्यम से वो एक सही दिशा में संरेखित हो गई ताकि पतले द्वार से वो सोने की पन्नी पर आपतित हो स-, हो सके। आपतित हो चुकी है। अब रिजल्ट आने वाले हैं। रिजल्ट में हम देख रहे हैं कि अधिकांश कण सीधे जा रहे हैं, परंतु कुछ कण ऐसे हैं जो अपने पथ से विचलित हो रहे हैं, यानी कि थॉमसन का मॉडल यहाँ पर पूरी तरह से सही नहीं है। तो आंकड़े देखते हैं हम कि अधिकांश अल्फा कण सोने की झिल्ली से बिना विचलित हुए सीधे चले गए, ठीक है, जैसा कि आप यहाँ पे डायग्राम में देख सकते हैं जो कि थॉमसन मॉडल के अकॉर्डिंग है। जबकि कुछ अल्फा कण छोटे कोण से विचलित हुए, यानी कि दस हज़ार में से चौदह कण ऐसे थे जो छोटे कोण से विचलित हुए, यानी कि दस हज़ार कण अगर सीधे जा रहे थे तो उनमें से चौदह छोटा कोण बनाते हुए विचलित हुए, यानी कि जो नौ हज़ार नौ सौ छियासी कण थे वो सीधे गुजर गए, ठीक है। बहुत ही कम परसेंटेज है, पर, परंतु विचलन तो हो रहा है जो कि थॉमसन के मॉडल के अकॉर्डिंग नहीं है। साथ ही तीसरा रिजल्ट था वो बहुत ही अधिक शॉकिंग था, क्योंकि लगभग बीस हज़ार कणों में से बीस हज़ार अल्फा कणों में से एक कण एक सौ अस्सी डिग्री के कोण पर वापस से लौटा, यानी कि जिस पथ से वो आया था उसी पथ पर वो वापस से लौट गया। तो ये बहुत ही शॉकिंग रिजल्ट था, क्योंकि थॉमसन के अनुसार तो सभी कण सीधे चले जाने चाहिए थे। तो इस प्रकार से रदरफोर्ड, रदरफोर्ड के जो प्रेक्षण थे वो थॉमसन मॉडल के अकॉर्डिंग प्राप्त नहीं हुए। थॉमसन के अनुसार सभी कण सीधे जाने चाहिए थे, बल्कि हमें कुछ डेविएशन इन कणों में देखने को मिला। तो इसी के साथ हम रदरफोर्ड के जो एक्सपेरिमेंट के प्रेक्षण थे उनको समझ चुके हैं। अब इन प्रेक्षणों के आधार पर रदरफोर्ड ने कौन-कौन से परिणाम निकाले, उन परिणामों को हम देखते हैं, ठीक है।
तो उसके लिए हमें क्या करना होगा, इस पन्नी के अंदर परमाणुवीय अवस्था में पहुँचना होगा, ठीक है। तो आप देख सकते हैं कि उसके सीधे जाने का कारण रहा होगा कि उसके मार्ग में कोई भी अवरोध नहीं आ रहा है, जबकि अगर कोई कण विचलित हो रहा है तो उसका कारण रहा होगा कि बीच में एक धनात्मक क्षेत्र है जहां से प्रतिकर्षित होकर कण अपना रास्ता बदल रहे हैं। साथ ही कणों के वापस लौटने का कारण रहा होगा कि वो जो कण हैं वो सीधे जाकर 90 डिग्री एंगल पर उस धनात्मक भाग पर इंसिडेंट कर रहे हैं, जिसके कारण वो उसी पथ पर वापस से लौट रहे हैं, ठीक है। तो इस तरह से उसने रदरफोर्ड ने अपने मॉडल के परिणाम निकाले। पहला परिणाम था परमाणु का अधिकांश भाग खोखला होता है, वह आवेशहीन होता है, क्योंकि अगर कोई आवेश होता तो धनात्मक आवेशित अल्फा कणों को वो या तो प्रतिकर्षित करता या फिर आकर्षित करता, जबकि अधिकांश कण लगभग दस हजार में से नौ हजार नौ सौ छियासी कण सीधे गुजर गए। इसका मतलब परमाणु का अधिकांश भाग क्या होता है, खोखला और साथ ही आवेशहीन होता है। दूसरा उसने परिणाम निकाला कि समस्त धनावेश परमाणु के केंद्र में उपस्थित होता है। क्यों? क्योंकि प्रबल प्रतिकर्षण के कारण ही अल्फा कणों का विक्षेपण संभव है। तो उसके हिसाब से रदरफोर्ड ने परिणाम निकाला कि जो धनावेशित भाग है परमाणु का वो बहुत ही कम क्षेत्र में सीमित होगा, तभी अल्फा कणों के ऊपर प्रबल प्रतिकर्षण बल लग रहा है और वो अपने पथ से विचलित हो रहे हैं। तीसरा परिणाम उसने निकाला कि परमाणु में धनात्मक या फिर धनावेश का आयतन उसके कुल आयतन की तुलना में बहुत कम होता है, क्योंकि बहुत ही कम अल्फा कण अपने पथ से विचलित हुए, अधिकांश कण सीधे गुजर गए। इसका मतलब धनावेश जो प्रतिकर्षण कर रहा है और अल्फा कणों को अपने पथ से विचलित कर रहा है वो परमाणु के टोटल आयतन की तुलना में बहुत ही कम आयतन में सीमित है। उसने इस धनात्मक आयतन को नाम दिया नाभिक। ठीक है, जो धनात्मक पार्ट था परमाणु के अंदर जो विभिन्न अल्फा कणों को प्रतिकर्षित कर रहा था, उसने उस पार्ट को नाम दिया नाभिक। तो आप समझ पा रहे होंगे रदरफोर्ड ने जो एक्सपेरिमेंट किया उसके प्रेक्षणों के आधार पर उसने कौन-कौन से परिणाम निकाले। इन परिणामों के आधार पर रदरफोर्ड अब क्या करेगा कि परमाणु की जो संरचना है उसको समझाने का प्रयास करेगा। अभी तक हमने जो देखा वो रदरफोर्ड का रफ वर्क था, उसने फेयर रूप में अपने मॉडल को किस प्रकार से प्रस्तुत किया या फिर परमाणु की संरचना को किस तरह से स्पष्ट किया उसको अब हम देखते हैं। तो उसके निष्कर्षों का पहला पॉइंट था परमाणु का संपूर्ण द्रव्यमान एवं धनावेश उसके नाभिक में केंद्रित होता है। ठीक है, एक परमाणु है मान लीजिए, उसका संपूर्ण द्रव्यमान, द्रव्यमान यानी कि भार, और उसका धनावेश उसके नाभिक के अंदर जो कि उस परमाणु के बीच में स्थित होता है और परमाणु के कुल आयतन का बहुत ही कम पार्ट होता है, उसमें सीमित होता है। सेकेंड नंबर उसने निष्कर्ष निकाला कि परमाणु का अधिकांश भाग रिक्त होता है जिसमें इलेक्ट्रॉन वृत्ताकार कक्षाओं में चक्कर लगाते हैं। ठीक है, इलेक्ट्रॉन वृत्ताकार कक्षाओं में चक्कर लगाते हैं, जैसा कि आप इस चित्र में देख सकते हैं। और फाइनली उसने थर्ड जो निष्कर्ष निकाला वो था कि परमाणु विद्युत का उदासीन होता है, जितने इलेक्ट्रॉन होते हैं नाभिक में उतनी ही मात्रा में प्रोटॉन उपस्थित होते हैं। ये निष्कर्ष थॉम्सन ने भी दिया था कि परमाणु विद्युत का उदासीन होता है, जितने इलेक्ट्रॉन होते हैं उतने ही नाभिक में प्रोटॉन उपस्थित होते हैं। प्रोटॉन क्या होता है, उस पर चार्ज इलेक्ट्रॉन के समान ही होता है, परंतु उसकी प्रकृति जो है वो विपरीत होती है, धनात्मक आवेशित होते हैं प्रोटॉन। तीन निष्कर्ष आप समझ पाए होंगे। वापस से मैं बता रहा हूँ, परमाणु का संपूर्ण द्रव्यमान एवं धनात्मक आवेश उसके नाभिक में केंद्रित होता है। परमाणु का अधिकांश भाग रिक्त होता है जिसमें इलेक्ट्रॉन वृत्ताकार कक्षाओं में चक्कर लगाते हैं।
तीसरा निष्कर्ष था परमाणु विद्युत का उदासीन होता है, जितने इलेक्ट्रॉन होते हैं नाभिक में उतने ही धनात्मक आवेशित प्रोटॉन उपस्थित होते हैं। अब हम देखते हैं कि रदरफोर्ड मॉडल में कौन-कौन सी कमियां थी जिनको नील्स बोर के मॉडल ने दूर किया। तो सबसे पहले कमी थी कि परमाणु के स्थायित्व की व्याख्या नहीं कर पाया। जैसा कि रदरफोर्ड ने कहा था कि नाभिक के चारों ओर वृत्ताकार कक्षाओं में इलेक्ट्रॉन चक्कर लगाते हैं, तो मैक्सवेल ने उस समय से पहले एक सिद्धांत प्रतिपादित कर दिया था कि अगर कोई इलेक्ट्रॉन लगातार गति कर रहा है तो वो विकिरण या फिर ऊर्जा का उत्सर्जन करता है। तो जैसे जैसे उसकी ऊर्जा में कमी आएगी वैसे वैसे वो सर्पिलाकार पथ में गति करता हुआ नाभिक के पास आता जाएगा और एक स्थिति ऐसी आएगी जब वो इलेक्ट्रॉन नाभिक के अंदर धंस जाएगा। उसी के साथ परमाणु का अस्तित्व भी समाप्त हो जाएगा। परंतु ऐसा नहीं होता, क्योंकि रदरफोर्ड के अनुसार इलेक्ट्रॉन तो केवल वृत्ताकार कक्षाओं में चक्कर लगाते हैं। तो ये एक प्रकार की कंट्रोवर्सी हो गई मैक्सवेल के साथ। तो मैक्सवेल और रदरफोर्ड दोनों एक साथ अपनी बात को स्पष्ट नहीं कर पाए, तो ये रदरफोर्ड की एक प्रकार की कमी हो गई। उसके बाद में बात आती है कि परमाणु की इलेक्ट्रॉनिक संरचना को स्पष्ट नहीं कर सका। उसने कहा कि नाभिक के चारों ओर इलेक्ट्रॉन वृत्ताकार कक्षा में चक्कर लगाते हैं, परंतु एक कक्षा में कितने इलेक्ट्रॉन हो सकते हैं? क्या एक ही कक्षा में सारे इलेक्ट्रॉन चक्कर लगाते हैं या फिर अलग-अलग कक्षाओं में वो निश्चित संख्या में चक्कर लगाते हैं, उनके बारे में नहीं बता पाया। तो ये दो प्रकार की कमियां उस मॉडल में प्रेक्षित हुई। अब इन कमियों को हम दूर करेंगे नील्स बोर के मॉडल में, जो कि हम नेक्स्ट क्लास में पढ़ेंगे। तो उम्मीद है आपको ये वाली क्लास अच्छे से समझ में आई होगी। अगर समझ में आई है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें ताकि नेक्स्ट वीडियो जब अपलोड हो तो उसकी नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुंच सके। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।